हर पड़ाव जो गुजरा तेरा, मुश्किले थी रहते में गमों की परचाईयों में सरगती रुक्स चाती जिन्दगी पास आते आते कुछ दूर छटक जाता, ना मिलता, मिलता कभी कभी ग्रहों की तेड़ी चाल पर तू भटकता एक बादल रहा जाने कितने दर गया, जिन्दगी भर गया, पर खौब ही रही सुख की अशर्फियां नसीब हुँत बस गम की सारी कौन छूटा छूटा सा लगा तेरी कहानी का कोई हिस्सा, तूटा तूटा सा लगा तेरी किस्मत का हर किस्सा कोई ये कहे, कोई वो सुनाए, तू जाए किस के पास, तूसे अपनी बताए काटता रहेगा गम से आखिर कब तक कले जा ये जरूरी तो नहीं के हर दुख को बस तू यूँ भी सहे जा मन में एक तलाश आँखों में नमी, नमिली कहीं अब तक उपायों की जमी बस सोचता रहा किसी से कह दो, दर वो जाकर जहां गम को थोड़े तू आ यहां, आ यहां, दिल का दरिया खोल दे, दफ्न है जो दर्द दिल, अब तो आखिर बोल दे हुआ बहुत, हुआ बहुत, बस अब दुख और राए, बस अब दुख और राए नमस्कार सब दिन होतन एक समान कहा जाता है कि वक्त, समय बहुत ही प्रभावशाली होता है बहुत ही बलवान होता है वो हर किसी को अपनी कसौटी पर जरूर पर रखता है जो भी व्यक्ति उसकी कसौटी पर खरा उतर जाता है वो बन जाता है विजयता लेकिन जो भी हार जाता है वक्त के आगे ऐसे ही लोगों को हम देंगे सहारा अपने इस खास कारिक्रिम के वाधिम से जिसका नाम है बस अब दुख और नहीं आप सभी के दुखों से आपको मुक्ते दिलवाने के लिए आज भी हमें अपने स्टूडियो में आमद्रित किया है विश्व के जाने माने जोतिशाचार लाल किताब के ग्याता डॉक्टर जी डी वश्शीश जी को डॉक्टर साब बहुत बहुत स्वागत है आपका नमस्कार डॉक्टर साब हम लाल किताब के बारे में अक्सर चर्चा करते हैं लाल किताब इस वक्त में आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलन में आ गया है हर किसी को मैं देखती हूँ वो लाल किताब की चर्चा करते हैं मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आखिर लाल किताब क्या है योगता ये तो सदियों से होता आया है कि जो भी कुछ पुराना रहा है वो पीछे चला गया जो नया है जिसके अंदर सुख जादा हो जिसमें काबलियते जादा हो जो कुछ करने की एक्षमता रखता हो वो हमेशा ही आगयाता है और इस जो चक्र को है हम कभी भी नहीं लोग पाएंगे और लाल किताब भी वाके में आज की डेट में तो मैं यही कहोगा कि ये परमात्मा के वर्दान सवरूप इस धर्थी पर आई है लाल किताब सही माइने में भारतिये जोती शास्तर के फलो का रस है जै हम जूस की दुकान पर जाके जूस पीते हैं घर में जूस निकाल के गलास पी लेते हैं तो हमें कोई कमी नहीं मैसूस होती कि बहुत सारे फल खाने बढ़ेंगे ठीक वही परकार ये लाल किताब का है लाल किताब आपके हर परकार के सुख को बढ़ाने में क्षमता रखती दुख को घटाने में तर आपके कोई शरीर की विमारी है उस को दूर करने की वखसा dignit जोतिश है वो भी ही कारे करता है अगर हम जोतिश में जाये तो वो भी हमें ही बताते हैं कि वो हमें हमारे दुख्थों से जो है मुक्ति दिलाती है फिर लाल किताब जोतिश से जो हमारी प्राचीन पदिती रही है पराशर जोतिश है उससे भिन कैसे है उससे ये भिन ऐसे है जो प्राश्र जो तिशार है उसके अंदर हम जब उतरते हैं, हम अपने कुंड़ी दिखाने जाते हैं, तो उस वक्त में गन्नाएं इतनी जड़ा होती है, सबसे पेले आदमी की कुंड़ी बनके सामने रखी हुई, फिर उसका नवान शलक चेक किया जाता है, दशान शलक चे करकी जाती है, ठीक है, और उन सब के अंदर बहुत जड़ा वक्त लगता है, और आप कहीं एक जगा चूक है, तो आपकी प्रडिक्शन ठीक नहीं हो सकती है, अब अगर ये हलात है, तो ऐसे में अगर एक आदमी कुंड़ी देखने लगे, तो एक दिन के अंदर शायद एक की कुली संभव उपाती है, और कई जोतिश वाली जो जानकर हैं, कई बार तो वो कई कई जिन लगा देती हैं, कोई खास परडिक्शन निकालने में, ये चीज़, पहली बात तो ये, दूसरी बात, प्राशन जोतिश की अतर, उपाई नहीं है, उपाई जो अब आदमी जबकि लाल किताब, लाल किताब का एक सीधा सा पंड़ा है, कि ये ग्रह यहां पर बैठा हुआ है, और ये इसका लाजिक है, और ये लौ इसके उपर फालो होता है, ये लौ के अकॉर्डिंग और ये बैठे हुए ग्रह के अकॉर्डिंग इसके जीवन की ये परिक्शन है कि यह होगा और उपायों के अंदर बकैदा scientifically proof उपाय हैं कि अगर मुझे ब्रस्पती का उपाय करवाना है वहां पर अगर ब्रस्पती आपका positive है तो मैं क्या करूंगा आपके घर के अंदर ब्रस्पती की सारी चीज़े रखा दो का चले की डाल भी रखा दोंगा सोने के चप जो का दो स्फाओ हाथ लगाओ यह ब्रस्पती को अच्छा करने के लिए है और अगर आपकी कंड़ी के अंदर बिर्श्पती आपको ख्राफ़ल दे रहे हैं वह किसीभी तरह से नीच हो रहे हैं मैं आपको कहूंगा कि ब्रस्पती यानि की पीला, आप देखते हैं ब्रस्पतिवार को और थे खास कर जो व्रत करती हैं वो पीले रंके वर्स सर पैंकती है, बलकुल, पीला यानि की हल्दी, चने की दाल, केसर्थ, और सोना, फिर मैं क्या करूंगा, इन चीजों को इकठा कर करके मैं लोगों को कहता हूं कि जाकर के अपने कुल प्रोहित को देखे आए, कुल प्रोहित कोन है, हमारे जो ब्रस्पति, हमारे गुरू, शमाएंगे, ब्रस्पती की चीज, जब ब्रस्पती को देते हैं, तो यहां पर वही लॉजिक आ जाता है, जैसे लोहे को लोहा जाता है, ऐसे ही ब्रस्पती की चीज, जब आप ब्रस्पती को देते हैं, तो ब्रस्पती अपने बुरे फल को त्याक दे, एक यह चीज, या बहुत जाला खराबी पे हो, तो फिर हम कहते हैं, कि चने की डाल, 43 दिन लगाता, 400 ग्राम लेकर अपने सर से 7 बार उतार के उसक के अंदर, 9 के 9 ग्रहों की औरा है, इसके के अंदर के नहें एक ताकत है, उन्ही के अंदर जब कुछ कम और जारा होता है, तो हमारे शरीर के अंदर के फंक्शन के ओपर उसका असर पड़ता है, वहीं से बीमारी या खासियते पर रपती हैं, वहीं से हमारे शरीर के अंदर अगर ब्रस्पती देव खराब है तो ऐसे में क्या होता है कि ब्रस्पती की देव के अनर्जी जातों बहुत जादा बढ़ी हुई है और उसके ओपर दूसरी अनर्जियों ने कबजा कर लिया तो ऐसे में हम क्या करेंगे ब्रस्पती देव खराब है या दूसरी अनर्जियों को ढुत तो ऐसे में क्या क्या करेंगे हम प्रस्पती की वस्पतु चने की दाल ले face उसको जब अपने सर से हम घुमाते हैं, तो हमारे औरा मंडल के अंदर जो फिक्स एनर्जी बड़ी हुई है, अब रस्पती की, वो चने की दाल उसको एब्सॉर्व कर लेती है, उसको एब्सॉर्व करने के बाद जब उसको हम जलपरवा करते हैं, तो उसके साथ थोड़ी सी ही देख सकता है कि वाके में ये एनर्जी हमें बहा देनी चाहिए या नहीं, क्या वाके इसके औरा मंडल के अंदर ये ज्यादा है भी या नहीं, अब जिसके पास पहले ही अगर कम है, उसको बहा दिया तो उसको मामला उल्टा हो जाएगा, इसी लिए ये चीज होगी, इस सारी चीजे ज्यादा खराबी में बढ़ चुकी हैं और आपके कॉंडली के अंदर भी मंगल शौ हो रहा है कि किसी लग किसी तरह से खराब है, बेशक वो पॉजिटिव राशी के अंदर बैठा हो, पॉजिव गर के अंदर बैठा हो, लेकिन जो दूसरे लोग है, जैसे कि शुकर नवे में बैठ जाए तो मंगल बद होता है, बुद्ध शुकर आपस में मिल जाए तो मंगल बद होता है, सूरे शनी आपस में मिल जाए तो मंगल बद होता है, ऐसी वस्ता में अगर मंगल देव खराब वस्ता में हो, तो हम आदमी को कहते हैं, कि एक मिट्टी का ल वो डिपेंड करता है कि कुंडली के अंदर क्या कंडिशन, उसके अंदर देसी खांड भरे, देसी खांड मंगल से पूरी पूरी कंसर्ण है, वो लेकर के या लाल मसूर्ल, उनको लेकर के अपने सर से साथ बार गुमा करके, गहरा खड़ा खोद के उसमें दबाएगे, जैसे मिटी पे जब उठते हैं, तो ये एक रबड की तरा होती है, नहीं, लिकिन वो ये लगए लि़कन वो जैसे आपके वो बागे रह जाएगी जितनी आपको चाहिए बाकी सारी फीछे चोड़ाइगे, इस प्रकार से वो और निकला से जगी, आपका लेकी आपका यतली तो बिल्कुल बैलेंस आगे आप जब घर पहुंचेंगे इतने शांत होंगी आप पूरऽ ब्योरा, जीवन में कैसे कैसे आएंगे उतार चड़ाव कहाँ पर होगा ठहराव और कहाँ पर मेलेगा बढ़्या पराव सब बताते हैं पंडित जी इस सीडी में जीवन में सब कुछ है ग्रहों का खेल जीवन में किस से बिगड़ेगा, किस से होगा आपका मेल कौन से ग्रह देंगे दुख और कौन है सुख़दाई ग्रह सब को जानिए अपने नाम की सीडी बनवा कर दुख़दाई ग्रहों के शान्ति के लिए क्या है उपाए सब बताएंगे पंडित जीडी वसिस्ट कौन सा काम है आपके योग्या, किस काम से करें परहेज अपना खर कब बनवाए, घर में क्या रखें, क्या नहीं सब जानिए पंडित जी से इस सीडी के माध्यम से लाल किताब वाली अपने नाम के अन्मोल सीडी के लिए समपर करें पंडित जीडी वसिस्ट से अलप विराम के बाद आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस खास कारिक्रों में जिसका नाम है बस अब दुख और नहीं हमारे साथ जुड़े हुएं डॉक्टर जीडी वसिशी जो कि विश्व के जाने माने जोतिशा चाह रहे हैं लाल किताब के एक्सपर्ट हैं चाहते हैं कि आप भी एक्सपर्ट हो जाएं जोतिश में तब ही धीरे धीरे करके हर ग्रह के मूड के बारे में आपको बता रहे हैं अगर कोई ग्रह बहुत उच्चका है आपके जन्म कुंडली में तो क्या पढ़ सकता है आपके जीवन पर प्रफाव और अगर वो नीच का है तो आपका जीवन कैसे संचालित करेगा साथ ही उपायों के बारे में भी आपको पूर्ड विवरंड दे रहे हैं डॉक्टर साहब आज के संदर्ब में देखा जाये तो आज कर अगर हम नौकरी की बात आपने की है आज के संदर्ब में बहुत ज्यादा लोगों के सूर्य नीच के रहने लग गए है यह सदियों से यह रेशो अगर जोड़ी जाए तो वैसे की वैसे ही है जैसे पहले हुआ करती थी सिरफ हालात बदल गए हैं अच्छा सूर्य देव जिनके उचके होते हैं वो तो पहले ही अपनी अपनी जगा पर पूरी तरह से फिट है आप न्यूस चैनलों के अंदर लगा लिजिए न्यूस चैनलों के अंदर जितने भी उचे के ओधे के ऊपर बैठे हुए हैं और जिनके पूरे बलबूते के ऊपर न्यूस चैनल चल रहे हैं उन सब के सूर्य उचके हैं जो आए दिन नौकरिये तबदील करते हैं उनके पिता को क्या क्या दिखते आए वो सारी यही बाते बताएंगे जो आपको भी बताई हैं इसी की किसी रूप में सामने आए आप सूरह उच्छवालों को पूछ के देखिए वो कहेंगे जी हमारे पिता जी तो वहां पर लगे थे वहां लगे थे तो एंड में रिटायर ही हु जमाना ऐसे ही चलता है ऐसे ही चलेगा लेकिन यह जो हम शिक्षा दे रहे हैं लोगों को वो इसी लिए दे रहे हैं कि आपकी कमिया आपके सामने आजाए तो आप उन्हें इसी ठीक कर सकें डॉक्टर साब वाकई सूरह के बारे में जो आपने बताया है वो वाकई बहुत प्रभावशाली है और जिवन लोगों को बार-बार में अकसर उन्हें समझ में नहीं आता है कि वो अपने जीवन में इतना बदलाव क्यों लाते हैं उसके पीछे की जो वजह है वो आपने बता दी उपाय भी आपने हमें समझाए हैं एक बात और बताओ मैं लोगे सारी द बतार ना ग्रै होते हैं सूर्य और मंगल क्योंकि ये गरम ग्रै हैं ये जब तबाह करते हैं तो अपने शरीर को भी तबाह कर देते हैं और सामने वाले के शरीर को भी तबाह करते हैं इनका गुसा क्योंकि सूर्य और मंगल जिसके परभावी होंगे और खराब होंगे वो दोपैर के अंदर किसी ना किसी का कतल करतेगा अपने फाइदे के लिए चाहे अपने इस आतमसम्मान के लिए चाहे गुस्षे के कारण चाहे एक सीधे पन के कारण वो कुछ नपकुछ ऐसी गलती करतेगा इसलिए सबसे ज़्यादा खतरनाक सूर्य और मंगल होते हैं मंगल देब भी जब खराबी पे होते हैं आपने देखा होगा कि बैठे बिठाए अपने दोस्त को गोली मार दी अपने दोस्त को दगा देने के लिए वहां से थोड़ा स्वार्थल करने के लिए उसको गोली मार दी पहले तो अच्छे बन के उसको पैसे दे दी जब मांगने गये तो उसने नहीं दिये टो उठाके उसे गोली दी इस तरह की आई दिन आज की डेट में ये नियूसे आती है डॉक्टर साब अब तक आपने ब्रहस्पती के बारे में हमें समझा दिया कि उसके क्या क्या इफिक्स बढ़ सकते हैं हमारे जीवन में सुर्य के बारे में आपने बताया साथ ही आपने मंगल से भी थोड़ा सा बचका रहने के लिए कहा है तो अब जाहिर सी बात है कि उच्छता ये उच्छती है कि अब हम मंगल के बारे में जाने कि उसका हमारे जीवन पर हम कैसे प्रभाव देख सकते हैं आपने कहा है कि बच के रहने की जरूरत है अगर बुरा हो तो किसी भी ग्रह से बचना बहुत जरूरी है अच्छा हो तो उसको जितना गले लगाओगे उतना ही सुखपाओगे ये बीचीज है अब इसके बीच में मंगल देव की अब बात करते हैं तो मंगल देव सबसे अच्छे ग्रह और सबसे बुरे ग्रह यही माने जाते है अच्छा हो तो दुनिया के अंदर इस पूरे काइनात के अंदर इससे अच्छा ग्रह कोई नहीं और बुरा हो जाए तो पूरी काइनात के अंदर इससे बुरा कुछ नहीं क्यों क्यों कि मंगल के दुख वाकई में दुख होते हैं वो दुख क्यों हमारे शरीर के अंदर रगों के अंदर जो खून बहता है ये मंगल होता है हमारे को जो स्टेमिना देता है काम करने का वो मंगल होता है हमें जो बाहर से सपोर्ट मिलती है लोगों की वो ये मंगल देता है हमें जो भाई देता है वो ये मंगल देता है हमारी जिंदगी के अंदर जितने भी मंगल कार्या होते हैं चाहे वो शादी हो विवा हो हवन हो यग्या हो कीरतन हो लोगों के अंदर एकट करके चाहे वो बड़े पार्टी हो जितना कुछ भी ये सब कुछ होता है ये हमें मंग ही देता है